क्योंकि दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं, शहद से मीठा, फलाने से ढिमका, आपने सुना ही होगा। हम चाह रहे थे कि पाकिस्तान चीन की तरह बने, यहां पे बेवकूफ चीन अलग पाकिस्तान की तरह बन गया यार। ये बदमाशी है ना, वो हायर लेवल की बदमाशी, वो छिछोरी हरकत नहीं करते, है ना। वो अब आप जाते हैं भीख मांगने के लिए वहां से कि यार प्लीज यार ऊपर वाले के नाम पे दो मिसाइल दे दो यार, अच्छा चार गोलियां दे दो। पाकिस्तान का रुपया बन गया है tissue. That is the whole issue. जय हिंद दोस्तों, मैं हूं मेजर गौरव आर्य और आप देख रहे हैं the Chanakya Dialogues. इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। और खासतौर से वो हमारे दोस्त जो हमारे वीडियोस देखते हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते, यार कैसा अन्याय है ये, कैसा अन्याय है। कर दीजिए, कर दीजिए सब्सक्राइब, मजा आ जाएगा, हमको भी मनोबल बढ़ेगा। अच्छा, जी ट्वेंटी का मामला शुरू है और Bharat के पास सदारत है। Bharat is the president for G twenty, आपको पता ही होगा इस साल के लिए, 2023 के लिए। जी ट्वेंटी में फॉरेन मिनिस्टर्स की मीटिंग चल रही है दिल्ली के अंदर और प्राइम मिनिस्टर मोदी साहब का एक रिकॉर्डेड मैसेज वहां पे दिखाया गया वीडियो लिंक पे। इसमें पीएम मोदी साहब ने एक ऐसी बात करी है, एक ऐसी बात करी है जिससे जो पुरानी स्कीम चल रही थी ना दुनिया में, यूनाइटेड नेशंस की और इसकी फलाना ढिमका, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद जो शुरू हुआ था मामला 1945 में, 1945 में सेकेंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो गया था और उसके बाद जो चला है मामला और जो दुनिया के बड़े बड़े ग्रुप्स हैं, ग्रुपिंग्स हैं, खासतौर से वेस्टर्न कंट्री, उनके तन बदन में आग लग गई। उन्होंने बोला है मोदी जी ने कि भाई जो तुम्हारा मामला चल रहा है ना, ये फेल हो गया है। मैं मोदी जी के एग्जैक्ट वर्ड्स आपको बताता हूं। मोदी जी ने यह बोला है, after years of progress we are at risk today of moving back on the sustainable development goals. Many developing countries are struggling with unsustainable debts while trying to ensure food and energy security. ये तो फूड एंड एनर्जी सिक्योरिटी के बारे में बोला। We must all acknowledge that multilateralism is in crisis today. The experience of the last few years, financial crisis, climate change, pandemic, terrorism and wars clearly shows that global governance has failed. देखिए, ग्लोबल गवर्नेंस, गवर्नेंस में कौन आ जाते हैं यार? आपके ये यूएस आ जाता है, आपका चाइना आ जाता है, आपका रशिया आ जाता है, आपका कुछ लेवल तक रशिया, लेकिन खास तौर से मैं बताना चाहता हूं यूरोप। इसमें आते हैं यूएस और यूरोप मेजरली। चाइना फिर सेकंड रंग पे आ जाता है, लेकिन यूएस एंड यूरोप, ये लोग दुनिया चलाते हैं अपने इंस्टीट्यूशंस के थ्रू। बेसिकली मोदी जी का यह कहना है कि यार 1945 का जो स्ट्रक्चर है, जो 1945 का स्ट्रक्चर है, राइट, वो 1945 का स्ट्रक्चर जो आपने बनाया, वो क्या 2023 की प्रॉब्लम सॉल्व कर सकता है?
क्या 2023 की प्रॉब्लम वो सॉल्व कर सकता है? नहीं सॉल्व कर सकता, जाहिर सी बात है। आपने United Nation Security Council expand करा ही नहीं, ये मोदी जी ने नहीं बोला, मैं आपको एक एनालिसिस बता रहा हूं। आपने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, वही जो लोग बैठे हैं बैठे हैं, वही जो लोग बैठे हैं 80 साल से बैठे, अब बैठे क्या कर सकते हैं, दे आर सिटिंग there. कहने की बात यह है कि पिछले सालों में लड़ाइयां हुई। अगर यूनाइटेड नेशंस इतना बड़ा तीस मार खान होता, राइट, अगर यूनाइटेड नेशंस इतना बड़ा तीस मार खान होता तो ये यूक्रेन और रशिया की जो लड़ाई है खत्म क्यों नहीं कर पाई है? अमेरिका हर दूसरे तीसरे साल किसी और मुल्क के ऊपर बम गिरा देता है, लोग रोक क्यों नहीं पाए? You see these global bodies are dysfunctional now. और एक नया वर्ल्ड ऑर्डर है जिसमें Bharat है एक वर्ल्ड लीडर के तरीके से सामने आ रहा है, and India is ready to take leadership position. हम किसी मुल्क के ऊपर बम बम नहीं गिराते, ठीक है। We don't we don't you know send our missiles. वो गलती से कभी एक आध ब्रह्मोस पाकिस्तान चला जाता है, जिसके लिए सॉरी भी हमने बोल दिया, इतना बुरा मानने की जरूरत नहीं है। या कभी कभी बालाकोट शालाकोट में कुछ you know छोटी मोटी हैप्पी दिवाली हो जाती है, लेकिन largely India does not you know unless it is retaliation, India never goes after a country and says नहीं नहीं हम तुम्हें अटैक करेंगे। That has never happened in our history, right. लेकिन India एक लीडरशिप पोजीशन ले रहा है। किस तरीके से ले रहा है लीडरशिप पोजीशन? India कह रहा है यार तुम्हें वैक्सीन की जरूरत है हम देंगे, तुम्हें पैसे की जरूरत है हम देंगे, तुम्हारी इकोनॉमी कोलैप्स हो रही है हम तुम्हें हेल्प करेंगे। श्रीलंका में सब कुछ बर्बाद हो गया, चार अरब डॉलर का India ने हेल्प करी श्रीलंका को, India ने नेपाल को हेल्प करी है, India ने जितने भी नेबरिंग कंट्रीज हैं, अफ्रीका अफ्रीका, हर जगह India जा रहा है। और जितनी हमारी सकत है, जितनी हमारी कैपेबिलिटी है, जितनी हमारी हैसियत है, उससे ज्यादा बढ़ के India हेल्प कर रहा है। टर्की का एग्जाम्पल अभी रिसेंट है। तो India ये कर रहा है, लेकिन India कह रहा है, और मोदी जी ने यही बात कहने की कोशिश करी जो मल्टीलैटरलिज्म है, ठीक है, यानी कि सारे मुल्कों का एक साथ जो मामला है, बायलैटरल हो गया जैसे दो मुल्क हो गए, मल्टीलैटरल हो गया जिसमें काफी मुल्क हो गए, तो वो जो मामला है कोलैप्स कर रहा है, that is not working out very well. मुझे लगता है कि काफी लोगों को चोट पहुंचेगी, काफी लोगों को चोट पहुंचेगी। और जो इन्होंने बोला है कि डेट में फंसे हैं, ये डायरेक्ट तंज जो था ये चीन पे था, चाइना पे, कि डेट डिप्लोमेसी प्रैक्टिस करता है चाइना। उन्होंने चीन का नाम नहीं लिया, लेकिन उन्होंने बोल दिया कि ग्लोबल साउथ, ग्लोबल साउथ की जो कंट्रीज हैं, जो गरीब देश हैं, वो इन चीजों से you know they are struggling with these things and the world needs to take notice of that. तो ये बहुत बड़ा स्टेटमेंट है मोदी जी का। अच्छा, इसके अलावा जयशंकर साहब ने फिर अगली बॉल पे छक्का मार दिया। अच्छा, इन्होंने जो फॉरेन मिनिस्टर है, चाइना का फॉरेन मिनिस्टर किन गैंग, किन गैंग को डॉक्टर जयशंकर साहब ने बोला कि हमारी टाइज जो आपके साथ हैं वो अब नॉर्मल हैं। कहने का मतलब यह है कि Bharat और चीन की टाइज हैं, ठीक है, हमारा 120-130 अरब डॉलर का आ, आ, ट्रेड है, लेकिन हमारी टाइज जो हैं वो अब नॉर्मल हैं और हम इस चीज पे ये चाहते हैं कि पहले हमारी टाइज नॉर्मल हो जाएं, क्योंकि टाइज ही हमारी ऐसी हो रखी है। देखिए, I met the minister on the sidelines of the conference this afternoon. It's our first meeting after he took over as foreign minister. We spent maybe about 45 minutes.
Talking to each other, and the bulk of our conversation understandably was about the current state of our relationship, which many of you heard me describe as abnormal, and I think those were among the adjectives I used in that meeting. तो देखो साफ तौर पे बता दिया है कि आप दुनिया को कुछ भी बोलो कि भाई Bharat तो हमारा दोस्त है, Bharat के साथ हमारी सवा सौ अरब डॉलर की ट्रेड चल रही है, वो सब ठीक है, वो अपनी जगह चल रही है, लेकिन जो हमारे रिश्ते हैं चीन के साथ वो नॉर्मल बिल्कुल भी नहीं है, right? And that is true. China ने अग्रीमेंट्स वायलेट करी हैं, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के बिल्कुल सामने चीन आ गया, जहां पे उसको नहीं आना चाहिए था, तो हम भी गए। अब ये मिरर टू मिरर डिप्लॉयमेंट जो है पूरा कि उनके अगर दो लाख फौजी तो हमारे दो लाख, ये कब तक चलेगा? ये कब तक चलेगा? अगर आपको चलाना है पाकिस्तान के साथ चला रहे हैं, चीन के साथ भी चला लेंगे, but this is not the way friendly countries need to work. हर एक मुल्क को देखो, हम ये चाह रहे थे कि पाकिस्तान चाइना की तरह बने, क्योंकि दोनों बहुत अच्छे दोस्त हैं, शहद से मीठा, फलाने से ढिमका, आपने सुना ही होगा। हम चाह रहे थे कि पाकिस्तान चीन की तरह बने, यहां पे बेवकूफ चीन अलग पाकिस्तान की तरह बन गया यार, ये कौन सी बात होती है? ठीक है, rather than Pakistan becoming China, China became like Pakistan. वो पाकिस्तान टाइप की हरकतें कर, चाइना को भी पाकिस्तानाइटिस हो गया। तो ये चाइना को थोड़ा सा सोचना पड़ेगा। अगर चाइना को ये लग रहा है कि Bharat से Bharat को हरा देंगे और Bharat को ये तो होने नहीं वाला। वाई यू वेस्टिंग रिसोर्सेज? और हमारे भी रिसोर्सेज वेस्ट करवा रहे हो फालतू में, ये नहीं होने वाला Bharat के साथ ही जो आप चाह रहे हो। ठीक है, we are not, we are not Pakistan, this is India, this is the Republic of India. ये चाइनीज को कोई समझाए चाऊ चाऊ करके उनके साथ बैठ के, अब पता नहीं जयशंकर साहब को चाइनीज आती है कि नहीं, ही वॉज एम्बेसडर देयर, आती होगी। जयशंकर साहब आप जरा बोलिए चीनी मीनी चाऊ चाऊ, इनको जरा समझाइए कि ये नहीं होने वाला है। पता नहीं क्यों इतने स्ट्रेस में दुनिया को डालते हैं, खुद भी स्ट्रेस में रहते हैं ये लोग। ठीक है जी, अच्छा जी, अब आया मजा। India ने डिफेंस टाइज बोला है कि इटली के साथ हमारी डिफेंस टाइज होंगी। एक लियोनार्डो एक करके कंपनी है जिसको बैन करा गया था, ये ऑगस्टा वेस्टलैंड आपने देखा, वो हेलीकॉप्टर का जो मामला था ना, उस चक्कर में इस कंपनी को बैन करा गया था। डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग करती कंपनी, बहुत बड़ी इटालियन कंपनी है, उससे बैन लिफ्ट करा गया। अच्छा, इससे दो फायदे हुए। एक तो India को कटिंग एज टेक्नोलॉजी मिलेगी, Bharat उनसे चीजें खरीदेगा और उनसे बोलेगा तुम India में बनाओ, एक तो वो बात हो गई। अच्छा, ये बात हुई थी prime minister Giorgia Meloni, Giorgia Meloni जो वहां की प्राइम मिनिस्टर ने इटली की, उनके सामने मोदी जी की बात हुई। ये खबर के मुताबिक India को दो फायदे हैं। एक तो India को कटिंग एज टेक्नोलॉजी मिलेगी जो कि Bharat में बनेगा इक्विपमेंट, और Bharat ही उसको खरीदेगा, फिर Bharat एक्सपोर्ट भी करेगा, राइट। तो एक तो यह फायदा है Bharat को। दूसरी चीज है कि पाकिस्तान के रियर एडमिरल अब्दुल समद ये गए थे लियोनार्डो की टोरपीडो प्रोडक्शन सेंटर गए थे, eight two double four oblique S mode light weight torpedoes Pakistan navy के लिए खरीदने के लिए। पता नहीं कहां से इनके पास पैसा आया, इन्होंने खरीदने की कोशिश करी। अब Bharat के पास एडिशनल लेवरेज हो गया। Bharat ये कहेगा, ठीक है, कि और Bharat कह भी रहा है, मुझे ऐसा सुनने में आया है, इट्स नॉट कंफर्म, मतलब मुझे पक्के तरह पक्के तौर पे नहीं पता है, लेकिन Bharat ने यह जरूर कहा है लोगों से जो टॉप मैन्युफैक्चरर्स हैं ना वेपन्स के, उनको एक बात बोलिए कि यार देखो सुनो, एक बात समझ लो तुम, या तो तुम पाकिस्तान को बेच लो या Bharat को बेच लो, this is up to you now, we we will not tell you what to do, but you have a choice. और यही मैसेज इस इटालियन कंपनी को Bharat ने दिया है कि या तो आप Bharat को बेच लो या पाकिस्तान को बेच लो, आप दोनों को नहीं बेच सकते, यू डिसाइड. और I think the message has reached. And obviously Pakistan को बेचना क्या, उनके पास पैसे नहीं है खरीदने के लिए। ये कुछ नहीं है, जो एडमिरल अब्दुल समद है ना ये पाकिस्तान का, ये झूठ बोल के गया अपनी नेवी को कि जाओ मुझे टॉर्पीडो खरीदने, वहां पे जाके अपने बच्चों के लिए घर वर बना के आया होगा, गाड़ी वाड़ी खरीद के, बंगला वंगला तैयार करके, एक आध शॉपिंग मॉल खरीद के आया होगा, और कुछ बात नहीं, कोई टॉर्पीडो शॉर्पीडो नहीं खरीदने, पैसे आई नहीं इनके पास खरीदने के लिए। इनके पास खुद का पर्सनल वेल्थ बहुत है पाकिस्तानियों के पास, खुद के पैसे, ब्लैक वाले, चोरी वाले, करप्शन वाले, फ्रॉड वाले, चार सौ बीसी के पैसे, ये बड़े सारे हैं इनके पास। अपने लोगों को खिलाने के लिए रोटी नहीं है, लेकिन खुद बाहर की शॉपिंग चल रही है। तो ये जितने भी एडमिरल एडमिरल इनके, एयर मार्शल इनके, जनरल हैं, करोड़पति अरबपति हैं, कोई बड़ी बात नहीं। सरकारी खर्चे पे गया होगा, वहां पे बंगला वंगला डाल के आ गया इटली में, बोला कि ठीक है मैं यहाँ पे ऐश करूंगा यार, ठीक है, और झूठ बोल दिया कि मैं टोरपीडो टोरपीडो खरीदने के लिए तेरे पास पैसे नहीं है यार, कौन सा टॉर्पीडो, हैमलीज से ले ले, छोटा टॉय वाला जो टॉर्पीडो आता है हैमलीज में मिलता है, वो खरीद ले, और इसके अलावा तेरे बस का है नहीं कुछ। झूठ, सब झूठ, सब फ्रॉड यार, चार सौ बीसी। अच्छा जी, पाकिस्तान की खबर बड़ी इंटरेस्टिंग है। Rupee tumbles by 19 rupees to the dollar in interbank amid IMF delays. इसके ऊपर यार मैंने एक शेर अर्ज करता हूं आपको, एक शेर अर्ज किया मैंने। इरशाद बोलिए ना, अरे कराची में चाचा जो पकौड़े चाय और कबाब खा रहे हो, इरशाद तो बोलो, अभी तुम जलील होने वाले हो, जल्दी से इरशाद बोलो। और हाँ चाचा, इरशाद बोलने के बाद सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाना, ठीक है। अब देखो, पाकिस्तान का रुपया बन गया है टिश्यू, पाकिस्तान का रुपया बन गया है tissue, that is the whole issue. तो दोस्तों इनका रुपया बन गया tissue and that is the whole issue. ये देखिए, इनका फर्स्ट मार्च को था दो सौ छियासठ का, सेकंड मार्च को था दो सौ पिचासी का, ठीक है, इतना जंप मारा इनके रुपए ने। Alright, Tresmark head of strategic planning Komal Masnoor said the IMF demanded a 20% reduction in rupees value before the new agreement that was fulfilled, saying she hoped dollar would eventually settle between 278 to 280. Basically क्या है मैं आपको बताता हूं, इसमें चक्कर क्या है, मैं आपको कॉन्सेप्ट, एक, एक कॉन्सेप्ट समझा देता हूं, ठीक है ना। इसमें यह है कि <coughs> पाकिस्तान में अलग अलग लेवल पे करेंसी चलता है, ठीक है, क्योंकि जैसे पाकिस्तान में ना अलग अलग कैरिकुलम चलते हैं, अलग अलग स्कूल में गरीबों के लिए अलग सिलेबस, यू नो जो अमीरों के लिए अलग सिलेबस, जो रिलीजियस लोग हैं मदरसे में पढ़ते हैं उनका अलग, जैसे तो करेंसी भी अलग अलग लेवल चलती। एक इसमें बड़ी एक बात मैंने कुछ दिन पहले मुझे रिसर्च के दौरान पता लगा कि एक उनकी रुपए की ना अगेंस्ट द डॉलर एक पेशावर वैल्यू है। ये पठान क्या करते हैं, ये बीस रुपए हर एक डॉलर पे ज्यादा देके उसको पेशावर वैल्यू ऐसी कहा जाता है उसको, ऐसी चलते फिरते, तो वो पेशावर एक्सचेंज रेट पे उसको खरीद लेते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर पाकिस्तान का रुपया 280 का है तो वो 300 रुपए दे देंगे, अगर 250 का है तो 270 दे देंगे और डॉलर लेके गायब हो जाएंगे। उसको पेशावर एक्सचेंज रेट या Peshawar value of the Pakistani rupee कहते हैं। तो बेसिकली क्या हो रहा है कि अलग अलग लेवल पे अलग अलग ड्रामा चल रहा था। आईएमएफ ने बोला कि आप सबको कंसिडर करो, और जो सरकारी तौर पे आपने आर्टिफिशियली डॉलर को रोक रखा है, रुपए की वैल्यू रोक रखी है आर्टिफिशियल डॉलर को तो क्या ही रोकेंगे ये, आर्टिफिशियली रुपए की वैल्यू रोक रखी है, उस पर हाथ हटाओ पहले। हाथ हटाया, एक दिन में अठारह रुपए क्रैश करा, एक दिन में पाकिस्तानी रुपए का बच गया बैंड, ठीक है, और फट गया ढोल, ये हो गया है। अब अच्छा, इसमें यह गारंटी नहीं है कि आपके पास दो सौ अस्सी रुपए हों या दो सौ पिचासी रुपए, जितने का भी है ये दो सौ पिचासी दो सौ नब्बे रुपए हो तो आप जाएं तो आपको डॉलर मिलेगा। डॉलर है नहीं वहां पे, बहुत मुश्किल। और अगर आपको पांच सौ डॉलर भी चाहिए ना तो आपको कितने पापड़ बेलने पड़ते हैं, ये फॉर्म भरो, ये फॉर्म भरो, ये फॉर्म भरो। पाकिस्तान का बहुत बुरा हाल है और पाकिस्तान का ये सब जो बुरा हाल है आईएमएफ ने कर रखा। आईएमएफ कह रहा है यार अब तुम्हारे झांसे में हमने नहीं आना है, तुमने बहुत झूठ बोल दिया भाई, बहुत झूठ बोल दिया तुमने, झूठ बोल बोल के मक्कारी, चार सौ बीसी फ्रॉड, करप्शन कर करके आईएमएफ, इन्होंने आईएमएफ की जेब काट ली बाईस बार। इन्होंने बाईस बार पाकिस्तानियों ने आईएमएफ को बोला कि हम सब ठीक कर देंगे, लाओ पैसा। इन्होंने बोला लो। अच्छा, अंग्रेज वैसे बेचारे भोले होते हैं इस मामले में, इस मामले में because they are more trusting of people generally. मैंने you know देखा है वेस्ट में होते बदमाश वो भी हैं वैसे, पर उनकी बदमाशी ना मैं आपको बताता हूं, जो गोरे की बदमाशी है ना वो हायर लेवल की बदमाशी, वो छिचोरी हरकत नहीं करते, है ना, वो छिचोरी हरकत नहीं करते, ये छिचोरी हरकत इस इलाके की है। तो पाकिस्तानियों ने दिखा दिया देसी रंग, पाकिस्तानियों ने इनकी जेब काट ली। अब उन्होंने बोला है कि पहले तुम सब कुछ सेट करोगे तब हम बताएंगे हम तुम्हें पैसा देंगे नहीं देंगे, और देंगे पैसा। मैं बार बार रोज यही कहता हूं, लोग मुझसे पूछते हैं क्या आईएमएफ पैसा देगा पाकिस्तान को? हंड्रेड परसेंट देगा, हंड्रेड परसेंट देगा। लेकिन एक और है मिफ्ता इस्माइल, जो उनका पुराना जो मिनिस्टर था ना फाइनेंस का, मिफ्ता इस्माइल ने क्या बोला है कि बॉस एक बात ध्यान रखना, पाकिस्तान को पैसा मिलेगा और जरूर मिलेगा, लेकिन जून में ये फिर आईएमएफ के पास जाएंगे। इनके पास है नहीं, इनको 2023 में इनको करीब आई थिंक कितने 20 अरब या कुछ ऐसे, मुझे नहीं पता एग्जैक्ट, बट इनको बहुत ज्यादा पैसा वापस करना जो उनके पास है नहीं, और उनको अगले कुछ महीने में तो इनको 6 अरब वापस करने हैं, और है इनके पास 3 से कम, और वो भी 3 से कम कौन से हैं? जो कि मांगे तांगे के हैं, लोन के खुद के पैसे नहीं है या मांगे तांगे के हैं, इनको पैसे वापस करना है। कहां से करेगा पाकिस्तान वापस? लेकिन अभी भी कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। वो अंदर जो आग है ना, वो आग नहीं बुझने का नाम ले रही। आप किसी भी पाकिस्तानी से पूछो सड़क चलते, हम में बड़ा जज्बा है, हम में बड़ा जज्बा है, हम में बड़ा जज्बा है। ओ भाई जज्बा है तो फिर तुम्हें सिर्फ भीख मांगने का जज्बा है, अपने मुल्क को अच्छा करने का जज्बा नहीं है। हम में बड़ा जज्बे वाली कौम है, हम ऐसा करते हैं, हम जज्बे वाली कौम हैं, हम कर देंगे। और जज्बे वाली कौम है तो काम क्यों नहीं करते हो? जज्बे से काम करो ना। जज्बा सिर्फ तुम्हारा एक ही जगह दिखता है भीख मांगने में, और कहीं जज्बा नहीं दिखता पाकिस्तानियों का। पैसे मंगवा लो इनसे, खूब किसी से, किसी के घर के सामने चले जाएंगे। अब तो प्राइवेट प्लेयर से मांगने लगे ये लोग। अब इन्होंने बोला कि हमने इतनी एक्सपर्टीज डेवलप कर ली है, मांग मांग के मांग मांग के इतने एक्सपर्ट हो गए हैं कि अब ये रॉथस्चाइल्ड के सामने यहूदियों से भी पैसे मांग रहे हैं, सबसे पैसे मांग रहे हैं, जो दे दे, जिससे पैसे पकड़ने, क्योंकि वापस इनको नहीं देने। जो पैसे मांग रहे हैं तो अपनी जेब में डाल के फिर बाहर हो जाएंगे। जो गरीब पाकिस्तानी है बेचारा, मासूम पाकिस्तानी, पैसे उसको वापस करने तो मांगे जाओ। ठीक है जी। अच्छा, पाकिस्तान सुपर लीग में 5000 पुलिस वाले डिप्लॉय करें और रेंजर्स भी डिप्लॉय कर लिए, और police personnel including senior officers and officials of different units of police including SSP, SDPOs, SHOs, dolphin squad. एक डॉल्फिन स्क्वाड भी है इनकी। डॉल्फिन स्क्वाड क्या कर रावलपिंडी में यार, कौन सी डॉल्फिन है यार? मुझे ये ये ना ये झूठ बोलते हैं पाकिस्तानी। अगर डॉल्फिन तो मछली का नाम है, अगर डॉल्फिन स्क्वाड तुम्हारी कराची में होती, बलोचिस्तान के जो समुद्री इलाके हैं वहां पे होती है, हमें समझ में आता कि तुमने पुलिस की एक डॉल्फिन स्क्वाड, इन्होंने रावलपिंडी जो कि पंजाब में है उसमें एक डॉल्फिन स्क्वाड खड़ी कर दी। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, डॉल्फिन स्क्वाड, ये पता नहीं तैर के कहां जाएंगे dolphin. Police response unit and elite force, नाम ऐसे ऐसे हैं, काम इनका जीरो है। क्रिकेट टूर्नामेंट के लिए, क्रिकेट टूर्नामेंट नहीं हो गई ये, 5000 कॉप्स और रेंजर्स अलग से, शाबाश। अच्छा दोस्तों, ये सब करने के बाद इनका, जैसे मैंने आपको बताया था कि ये पाकिस्तानी रुपया है, मैं आपको दिखाना चाहता हूं, this is the Pakistani rupee, है ना। आ, पाकिस्तानी रुपी बिल्कुल कचड़ा हो गया, टिश्यू हो गया, लेकिन फिर Pakistan committed to expanding trade ties with the US. आप देखें पाकिस्तानियों का जज्बा देखें, क्या ना जज्बे वाली कौम है, कह रहा ट्रेड टाइज, हम ट्रेड करना है यूएस के साथ।
इसमें किसी ने एड बोला था, एड की जगह इन्होंने ट्रेड लिख दिया, इन्होंने स्पेलिंग मिस्टेक हो गई, इट्स अ टाइपो। मैं बोलना चाहता हूं डॉन News की खबर है। ओ भाई डॉन News यार, you are supposed to be Pakistan most respected newspaper, suppose to be बोला था मैंने, सीरियसली मत ले लेना मेजर की एक बात। मैं ये कहना चाहता हूं कि आपने ऐसा कैसे बोल दिया? Pakistan is committed to easing the regulatory regime and facilitating business in the country. Expanding trade ties with the US remains a foremost priority of the government. With bilateral trade volume of 12 billion, the US remains Pakistan's largest trading partner export destination. In 2022, Pakistan exported more than 5.9 billion worth of goods to the US while importing more than 3.1. अरे बाबा बाबा यार एक बात बताओ, इतना झूठ बोलते हो तुम लोग, बनाते क्या हो? एक बात बताओ, जांघिए बनियान तौलिए के अलावा तुम लोग बनाते क्या हो पाकिस्तान में, ये तो हमें समझाओ। ये जो अमेरिका इनसे सामान लेता है ना, ये भी एक तरीका अमेरिका का है इनको फंड करने का। अमेरिका को पाकिस्तानी जो भी सामान है, कूड़ा कचड़ा पता नहीं क्या बनाते हैं लोग, अमेरिका को कोई जरूरत ही नहीं इनसे सामान लेने की, क्यों बनाते ही नहीं है, कैपेबिलिटी नहीं है, सलाहियत नहीं है। पाकिस्तानी कुछ नहीं बना सकते। मैं आपको बता रहा हूं, ये कह रहे हैं फीफा वर्ल्ड कप की फुटबॉल बनाते हैं, तो उस पर लिखो ना मेड इन पाकिस्तान, पाकिस्तानी ब्रांड क्यों नहीं है? वो भी पता नहीं एडिडास फेडिडास किसी को बेच के, कॉस्को को बेच बेच के अपना काम, ये अपना खुद का इनका कोई ब्रांड नहीं, ये कुछ नहीं करते, बस झूठ। और बात ऐसी ऐसी हेडलाइन देखो कि बायलैटरल ट्रेड विद यूएस, है ना, कोई सोचे पता नहीं कौन सा तीर मार रहे हैं, बायलैटरल ट्रेड विद। अच्छा एक और चीज मैंने देखी थी, इसमें मैं आपको ये आपकी नजर से पता नहीं गुजरी कि नहीं गुजरी, ये पाकिस्तान की जो डेप्यूटी फॉरेन मिनिस्टर है Hina Rabbani Khar, in a veiled criticism of India, यानी कि चुपचाप पर्दे के पीछे India को क्रिटिसाइज करते हुए इन्होंने बोला है कि supply of advance weapons straining country's security environment. इन्होंने बोला भाई that generous supply of conventional and non-conventional weapons to the neighboring countries was severely straining South Asia's strategic stability and threatening our national security. The largest country in the region continues to be a beneficiary of nuclear exceptionalism in violation of established non-proliferation norms and principles. This country also remains a net recipient of generous supplies of advanced conventional and non-conventional weapons, technologies and platforms. Basically, Hina Rabbani Khar साहिबा जो हैं वो ये कह रही हैं कि भाई Bharat ने बहुत हथियार खरीद लिए और बड़ी जेनरस सप्लाई है। Ma'am, there is no generosity in this supply. ठीक है, हम पैसा देते हैं और हम खरीदते हैं। पाकिस्तान के पास है, पाकिस्तान खरीद, आपको मना करा है किसी ने? अब आप जाते हैं भीख मांगने के लिए वहां से कि यार प्लीज यार ऊपर वाले के नाम पे दो मिसाइल दे दो यार, अच्छा चार गोलियां दे दो, पांच नहीं दे सकते चार दे। अब ऐसे तो भीख मांगते हो और India की तरफ कहते हो India बड़े हथियार खरीद रहा है। खरीदेगा India, India के पास पैसा है, तुम्हारे पास नहीं है। जिस कटोरी में भीख मांगते हो वो भी तुमने भीख मांगा हुआ है कटोरा। मैं पूछना चाहता हूं हिना रबानी खर से कि आप किस स्ट्रेटेजिक बैलेंस की बात कर रही हैं?
कहती हैं कि Bharat और पाकिस्तान का स्ट्रेटेजिक बैलेंस, उन्होंने Bharat का नाम नहीं लिया लेकिन बोला कि नेबरहुड में वेपन सप्लाई हो रहे हैं, वेपन खरीद रहे हैं, स्ट्रेटेजिक बैलेंस। आपका स्ट्रेटेजिक बैलेंस है क्या? आपके पास है क्या? आपके मुल्क के पास है क्या? और भिखारियों में इतना कॉन्फिडेंस, कौन सा च्यवनप्राश खाते हो यार जो सवेरे सवेरे ऐसी बड़के मारते हो लंबी चौड़ी? कौन सा स्ट्रेटेजिक बैलेंस, कौन सा स्ट्रेटेजिक बैलेंस है आपके पास? कितने पैसे हैं आपके पास? फौज के पास, पाकिस्तानी फौज के पास, मैं गारंटी के साथ कहता हूं, ये एक या दो डिवीजन मोबिलाइज करने का, लड़ाई तो बहुत दूर की बात है। They don't have money to mobilise two infantry divisions. क्या बात कर रहे हो मैडम आप? स्ट्रेटेजिक इंबैलेंस हो गया। इतना लंबी लंबी मत छोड़ा करो आप इंग्लिश में, क्योंकि आपको पता है आप इंग्लिश में बोलोगे, आप डिफिकल्ट वर्ड्स यूज करोगे, पाकिस्तानियों को समझ में नहीं आती अंग्रेजी, क्योंकि एक इंग्लिश चैनल नहीं है टीवी का पाकिस्तान में, पाकिस्तान में समझ में नहीं आती किसी को अंग्रेजी। आपने हवा में फायर कर दिया स्ट्रेटेजिक बैलेंस। अब पाकिस्तानियों को पता नहीं कि बिरयानी है कि कोरमा है, ये समझ में नहीं आ रहा स्ट्रेटेजिक बैलेंस कौन सी डिश है, उनको समझ में नहीं आ रहा बेचारे पाकिस्तानियों को। और जो आपने वर्ल्ड में अपना मैसेज पहुंचाना था वो आप डॉन जैसे न्यूज़पेपर्स का इस्तेमाल करके, जियो जैसे अखबारों का इस्तेमाल करके या चैनल्स का इस्तेमाल करके आप आगे बढ़ा रहे हैं। लेकिन मैडम मैं आपसे पूछना चाहता हूं, हिना रब्बानी खर साहिबा, व्हाट स्ट्रेटेजिक बैलेंस? आपका और हमारा मेल क्या है? राजा भोज और गंगू तेली का क्या मेल है, आप ये बताइए। और आपको इतना अगर जज्बा है और इतना खून खौल रहा है तो पैसा देके आप भी खरीद लीजिए। आपको मना करा है हमने, India ने मना करा है कि पाकिस्तान ना खरीदे, खरीदो, दबा के खरीदो, दो अरब डॉलर खरीदो। घर में नहीं है दाने, अम्मा चली गुनाने, हैं, जेब में नहीं है धेला, घूमने चले मेला। ऐसे अच्छा मेरे पास चार पांच और हैं दोस्तों, मैं कभी सुनाऊंगा, मैं बचपन से सुनता आया हूं ना, मैं चार पांच और सुनाऊंगा आपको, बड़े interesting, all of them related to Pakistan directly. अच्छा दोस्तों, यहां पे हमारा होता है वीडियो खत्म, और अब हम आते हैं आपके पसंदीदा राउंड क्वेश्चन और आंसर्स में। और इसमें ये कौन है भाई? Shajeel Malik, I am from Pakistan and belong to a city you hate. अरे बाबा हेट। मेजर साहब नमस्कार, शजील साहब नमस्कार, आपको भी नमस्कार। You hate the most Lahore. अच्छा, ओ I am from Pakistan and belong to a city you hate the most, Lahore. I just wanted to thank you for all the effort you are making to awaken this drunken nation. Please keep slapping us. नहीं यार देखो, ये मलिक साहब ऐसा है ना कि I am not into slapping anybody, ठीक है। आपको ऐसा लगता है कि मैं पाकिस्तान को ठोकता हूं, ये आपको ठीक लगता है, लेकिन that is not my intent. I genuinely believe that Pakistan should improve, right? अपना अपना तरीका होता है मैसेजिंग का, मेरा ये तरीका है, और इसके अलावा मेरा कोई इंटेंट नहीं है। क्योंकि यार अगर मैं India में बैठ के अगर यूट्यूब पर कोई वीडियो डाल रहा हूं, मेरे इंटेंट से क्या ही हो जाएगा? मैं मलिक साहब आपसे बोल, मेरे इंटेंट से क्या ही हो जाएगा यार? मेरे, मेरा इंटेंट ये है, फॉर एग्जाम्पल मेरा इंटेंट ये है कि मेरे पास सौ करोड़ रुपए हो, मेरे इंटेंट से क्या होगा? उसके लिए तो मुझे मेहनत करनी पड़ेगी, दिमाग लगाना पड़ेगा, ऊपर वाले का आशीर्वाद चाहिए भगवान का, तब जाके तो ये सब होगा। मेरे इंटेंट से तो मेरा, मेरा ऐसा कोई वो नहीं है, आप इसको गलत ना समझें। एक सवाल है Pankhuri Srivastava, good morning sir, my name is Pankhuri.
Thank you for sharing. Uh, नमस्कार Pankhuri ji. Your videos help me improve my general knowledge a lot. If we talk about inside India, unfortunately, we have a lot of elements who are very strongly interested in a separate nation theory, for example, Khalistan. How do you think we can deal with these separatists? Do you think that the unity of India is dying because of such separatists everywhere, north, south, east, west? Pankhuri ji, ऐसा है कि सेपरेटिज्म जो है ना India में, it starts off as sub nationalism. आप जरा पढ़िएगा इसके ऊपर, since you seem to be interested in national security and geopolitics. तो ये कभी Bharat में कामयाब नहीं हुई, पाकिस्तान में कामयाब हो चुकी है, ये Bharat में कभी भी कामयाब नहीं हुई और आगे भी नहीं होगी। ये जो अमृतपाल सिंह है ना, ये किसी खाते में नहीं आता। ये भी आप देखेंगे, इसको सेट कर देंगे, अमृतपाल सिंह को गायब हो जाएगा ये। He will become, जिसको कहते हैं कि इरेलीवेंट। आपने खालिस्तान की बात करी, इसलिए मैं अमृतपाल सिंह की बात कर रहा हूं। ये मीडिया की पैदाइश है और ये मीडिया की गैर जिम्मेदाराना जो रवैया है मीडिया का कि हर जगह कैमरा लेके पहुंच जाओ कि you know कि हमारे हमारे जो व्यूअर्स हैं, जो हमारे जो दर्शक हैं, वो जानना चाहते हैं। दर्शक वर्शक कोई नहीं जानना चाहता यार, किसी को इंटरेस्ट नहीं, पता नहीं ये सब पहुंच जाते हैं वहां पे। इसको इग्नोर करो, ये अपने आप खत्म हो जाएगा, इसमें कोई, इन तिलों में तेल नहीं है। दूसरी चीज, मुझे नहीं लगता कि India में और कहीं सेपरेटिस्ट ऐसी कोई मूवमेंट चल रही है। कश्मीर वाली खत्म हो गई है, कश्मीरी खुश हैं, राइट। जो तमिलनाडु में चल रहा है that is language का इशू है, वो सेपरेटिज्म का इशू कभी था नहीं। हाँ, a lot of Tamil people supported Sri Lankan Tamils. They did not support terrorism. Indian Tamils have never supported terrorism in Sri Lanka, जैसे killing of innocent children and this thing, but yes, they did support on humanitarian grounds, on ethnic grounds. उन्होंने uh, जो तमिल्स थे श्रीलंका के, उनको जरूर सपोर्ट करा है। और मुझे लगता है कि जहां पे भी लोगों के ऊपर अत्याचार होता है उनको सपोर्ट करना भी चाहिए। I am a non Tamil, but मुझे भी लगता है कि वहां पे ठीक है, जो एलटीटी ने गलत काम करा वो गलत काम करा है, that has to be condemned, right. But so many innocent Tamilians were killed in Sri Lanka and that is wrong, morally, ethically and legally incorrect. वो नहीं होना चाहिए था, that was wrong, right. और जो नागालैंड का मसला है वो नागालिम का मसला है। वो Nagaland never says that we want a separate, you know, separate country for, you know, Nagaland should be separate country. Nagalim का बेसिकली इशू है कि नागा मेजोरिटी एरिया है जहां पे नागामीज बोली जाती है, वो चाहे असम में हो, वो चाहे मणिपुर में हो, वो चाहे you know across the border हो, नेबरिंग कंट्री में, वो ये कहते हैं कि this should be part of greater Nagaland, that is Nagalim. Nagalim, L I M, Nagalim, that is not about separate country, that is about a separate Nagamese state, a Naga state, which has Naga majority people, even if they happen to be in other states like Manipur, etc.
तो ये जो चीजें फैलाई जाती है ना, इवन नक्सल जो है, नक्सल ये थोड़ा ना कह रहे हैं, किस नक्सल ने बोला कि हमें एक अलग देश चाहिए? Nobody said we want a separate country. ये अलग अलग किस्म की तहरीकें Bharat में कभी चली, कभी बुझ गई, कभी चली, कभी रुक गई, ये सब चलता आ रहा है, ये भी खत्म हो जाएगा। It's not a big deal. These are temporary national security threats which are being taken care of. तो uh, आखिरी सवाल जो है आज का ये है, I think Bhupati Sahu, my name is Bhupati Sahu. Bhupati ji नमस्कार। Uh, my question is, what would happen if Pakistan were to become officially default and China were to take over Pakistan? China has already taken over Pakistan. मतलब इसमें कोई ये कोई सवाल है ही नहीं। China has officially taken over Pakistan and China has, you know, इनके एयरपोर्ट्स चाइना के पास हैं, इनके पोर्ट्स चाइना के पास हैं, इनकी सड़कें, इनके पार्क्स, ये यार इनके ज़मीर चाइना के पास गिरवी हैं। हम क्या, मैं मैं भी क्या स्टोरी सुना रहा हूं आपको पार्क्स की और एयरपोर्ट की और पोर्ट्स की। इनके जो ज़मीर हैं, पाकिस्तान अपने आप को कहता है कि हम मुस्लिम उम्मा के सबसे बड़े तीस मार खान और तोप हैं, राइट? पाकिस्तानी कहता है कि हम ये कर देंगे, वो कर देंगे, ऐसा कर देंगे जी, और हमारे पास एटम बम है। चाइना ने वहां पे कितने, I think millions of Uyghur Muslims को जेल में डाल रखा है री एजुकेशन कैंप में। क्या कर रहा है पाकिस्तान? पाकिस्तान का देखिए, झूठ बोलते हैं ये लोग, है ना, पाकिस्तानी झूठ बोलते हैं। चाइनीज ने चार डॉलर इनके मुंह पे मारे, दो मिला के चाइना के पास वहां पे पहुंच गए। That's it, that is the character of the leadership of Pakistan. मैं आम पाकिस्तानियों के लिए नहीं बोल रहा, लेकिन जो उनके लीडर है उनका यही कैरेक्टर है, जो मुंह पे पैसे मांगेगा। आज ये कश्मीर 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 करते हैं, कल अंबानी बोल दे ये ले यार सौ मिलियन डॉलर, ये बोल देंगे कश्मीर बनेगा हिंदुस्तान, कश्मीर बनेगा हिंदुस्तान। कश्मीरियों से नाता क्या, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं, ये बोल देंगे। तो not to be taken seriously, ठीक है। China China is already taken over यार, चाइना ने तो भट्टा बैठा दिया। अच्छा, सुनील डेविड जी हैं, सुनील डेविड जी ये कहते हैं, मेजर साहब नमस्कार सुनील जी। मेजर साहब, in 1803 Louisiana was purchased by the United States from French First Republic. Is it possible by Indian government to purchase POK from Pakistan in the name of bailout and solve the problem? Sunil ji, ऐसा है ना कि अगर अपनी खुद की जमीन हो और किसी ने अवैध तरीके से कब्जा करा हो तो वापस छीनी जाती है, वो खरीदी नहीं जाती, ठीक है। So I don't think there is any scope for giving money to Pakistan for POK that we will take. तो दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम और Bharat माता की जय।